तो आज हम सुनेंगे शेर और चूहे की कहानी। एक बार एक शेर जंगल में सो रहा था। तभी एक चूहा कहीं से आकर शेर के ऊपर कूदने लगा, जिससे शेर की नींद टूट गई। शेर को चूहे पे इतनी ज़ोर से गुस्सा आया कि उसने अपने पंजों में पकड़ लिया और उसे मारने की सोचने लगा। चूहा बहुत डर गया। उसने कांपते हुए शेर से कहा, हे शेर राजा, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे बहुत भारी भूल हो गई। अगर आप मुझे जाने देंगे तो मैं आपका बहुत उपकार समझूंगा और आपके इस उपकार को मैं वक्त आने पर ज़रूर चुकाऊंगा। ये सुन के शेर को चूहे पे दया आ गई और उसने उसे जाने दिया। पर वह मन ही मन हंस रहा था कि भला ये छोटा सा चूहा मेरा उपकार कैसे चुकाएगा। समय बीतता गया और एक दिन हमेशा की तरह शेर शिकार की तलाश में जंगल में घूम रहा था कि एक शिकारी ने उस पर एक जाल डाल दिया और शेर को पकड़ लिया। शेर अपनी सहायता के लिए ज़ोर ज़ोर से दहाड़ने लगा, बचाओ बचाओ, मुझे बचाओ। शेर की आवाज़ सुन के चूहा वहाँ आया। शेर को जाल में फंसा देखकर उसने तुरंत अपने नुकीले दांतों से शिकारी का जाल काट दिया और शेर को आज़ाद कर दिया। शेर ने चूहे का बहुत धन्यवाद किया और उस दिन शेर को समझ आया कि किसी भी प्राणी की काबिलियत उसके भारी रूप से नहीं लगानी चाहिए और कभी छोटे बड़े का भेदभाव नहीं करना चाहिए। हमेशा सबकी मदद करनी चाहिए, क्योंकि जो दूसरों की मदद करता है उसकी भी सब मदद करते हैं। धन्यवाद।